नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी स्कीम बताने वाला हूँ जहाँ पर आप अगर अपने बच्चों की पढ़ाई से चिंतित हैं या आप अपने बच्चों की पढ़ाई करने के लिए सोच रहे हैं, पढ़ाने के लिए सोच रहे हैं, उनको डिप्लोमा कराने के लिए सोच रहे हैं, कोई डिग्री कराने के लिए सोच रहे हैं या कोई भी कोचिंग कराने के लिए सोच रहे हैं या करा रहे हैं और आप हर महीने उनको पॉकेट खर्च देते हैं, यानी कि महीने का पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार रुपये हर महीने देते हैं, तो ऐसे में आप चिंतित होते होंगे कि यार हर महीने आपको जो है पैसों का इंतजाम करना पड़ता है। कई बार आपके पास पैसा नहीं भी होता होगा, उसके बावजूद आप उधार लेकर अपने बच्चों को भेजते होंगे। पर दोस्तों क्या आपको पता है कि Post Office की एक ऐसी स्कीम जो कि हर महीने आपको नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये दे सकती है और ये पूरे पाँच साल तक आपको मिल सकता है। इसके साथ साथ दोस्तों, क्योंकि ये भारत सरकार की स्कीम है, Post Office में होती है, गारंटी स्कीम है, जो आपको एक बार बता दिया 9250 मिलेगा हर महीने, तो 9250 रुपये मिलेगा ही मिलेगा। और मैक्सिमम दोस्तों इतना ही मिलने वाला है, इससे ज़्यादा अभी नहीं होने वाला है। और इसके साथ साथ ये जो स्कीम है दोस्तों बच्चों की पढ़ाई के लिए बहुत ही शानदार है। आप अपने बच्चों के पढ़ाई के लिए भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं या अपना खुद का खर्च चलाने के लिए भी दोस्तों आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं Post Office की mis scheme, जो कि आपको मंथली इनकम देती है, मंथली आपको पैसा बनाकर देती है। यहां पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हो इस स्कीम पर दोस्तों क्वार्टरली जो इंटरेस्ट है वो चेंज होता रहता है। अभी इस क्वार्टर की बात करेंगे जो कि आज दोस्तों अगर मैं बात बताऊं 11 मई 2023 का ये आर्टिकल है और मौजूदा समय में 7.4% का दोस्तों इस पर जो है ब्याज देखने को मिलेगा। तो इसी हिसाब से बात करने वाले हैं। अब इस स्कीम का दोस्तों नाम क्या है जो कि mis scheme है, इसका नाम है दोस्तों post office monthly income scheme. इस स्कीम को लेने के लिए अगर आपको खाता ओपन कराना है तो सबसे पहले आपको Post Office में जाना पड़ेगा। बैंक में दोस्तों ये स्कीम अवेलेबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ Post Office में ही जाकर आपको ये स्कीम लेनी पड़ेगी। मैक्सिमम भारत सरकार की जितनी भी सरकारी योजना है वो Post Office में चलाई जाती हैं और सबसे ज़्यादा ब्याज जो है आपको वो Post Office में ही मिलता है। तो ऐसे में दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक आईडी प्रूफ होनी चाहिए, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों Post Office जाएंगे, वहां पर आपको एक एप्लीकेशन लेनी है और वहां पर जाकर दोस्तों आप जो है अपने डॉक्यूमेंट के आधार पर खाता खुलवा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपके बेटे की उम्र 18 साल से ज़्यादा है तो उसके नाम से खाता खोल दिया जाएगा और अगर आपके बच्चों की उम्र 10 साल से ज़्यादा है यानी कि 18 साल नहीं है तो ऐसे में आपके बेस पर दोस्तों आपके बच्चों का खाता खोला जाएगा। यानी कि दोस्तों 10 साल से ऊपर के व्यक्ति के ही इस स्कीम में खाता खोला जाता है। कोई भी हो, लड़का हो, लड़की हो, या आप अपने नाम से दोस्तों इस स्कीम में खाता अपना ओपन करवा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया Monthly Income Scheme है, यानी कि हर महीने आपको एक जो किस्त बता दी जाती है, एक पैसा बता दिया जाता है कि इतना पैसा आपको मिलना है तो मिलना ही मिलना है। अब इसमें इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं वो आप देख लें। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है ये स्कीम Post Office में ही मिलेगी। नंबर दो दोस्तों, ये जो है एक सरकारी योजना है और इसके साथ साथ पूरे भारत के अंदर कोई भी Post Office है, कहीं पर भी है दोस्तों, आप उस Post Office में जाकर इस स्कीम का फायदा उठा सकते हैं। ये जो स्कीम है दोस्तों आपको ऑफलाइन मोड में मिलती है, यानी कि आपको Post Office में जाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप जो है इस स्कीम को ओपन करा सकते हैं। मौजूदा क्वार्टर की बात करेंगे दोस्तों, अभी तो 7.4 परसेंट का ब्याज है और अगर आप इस वीडियो को तीन या चार महीने के बाद देख रहे हैं तो हो सकता है ये ब्याज 7.5 परसेंट हो जाए या हो सकता है 7.1 परसेंट हो जाए, 2 परसेंट हो जाए, क्योंकि भारत सरकार अपनी जितनी भी सरकारी योजना चलाती है उनका जो ब्याज है दोस्तों वो हर तीन महीने में बदलती रहती है। तो मौजूदा समय में आज की तारीख में जो मैं वीडियो बना रहा हूं तो 7.4 परसेंट का ब्याज इस पर मिल रहा है। इसके साथ साथ आप इस स्कीम में दोस्तों कम से कम एक हज़ार रुपया इन्वेस्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम एक व्यक्ति अपने नाम से नौ लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकता है। इसके साथ साथ अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं या आप टोटल मिलाकर तीन लोग हैं, यानी कि दो या तीन लोग मिलकर दोस्तों इसमें ज्वाइंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं, जहां पर आप पंद्रह लाख रुपया दोस्तों इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों मान लो इस स्कीम में आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसके टर्म एंड कंडीशन क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस स्कीम के तहत आपको पाँच साल के लिए अपना पैसा जमा करना होता है, यानी कि पाँच साल के लिए अपना पैसा फिक्स करना होता है। और मानकर चलें दोस्तों कि पाँच साल से पहले ही अगर आपको पैसे निकालने की आवश्यकता है तो पहले साल यानी कि जिस तारीख से आपने इस स्कीम में पैसा इन्वेस्ट किया है उसके एक साल पीछे तक यानी कि एक साल तक आप पैसा नहीं निकाल पाएंगे, लॉक इन पीरियड है। उसके बाद अगर आपकी पॉलिसी एक साल से लेकर तीन साल की हो चुकी है और अगर अब आप अपना पैसा निकालना चाहते हैं तो जितना भी पैसा दोस्तों आपने जमा किया है उसका टू परसेंट काट कर सारा का सारा पैसा आपको वापस कर दिया जाता है। पर अगर आपने अपनी पॉलिसी तीन साल से ज़्यादा चलाई है और समय हो चुका है तीन साल से लेकर पाँच साल तक, तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है अपना पूरा का पूरा पैसा जो है वो विड्रॉ कर सकते हैं। पर आपका जो इंटरेस्ट है, मानकर चलें सात परसेंट है या आठ परसेंट जो इंटरेस्ट है, उसमें से एक परसेंट कम करके दोस्तों आपको जो है आपका पैसा वापस कर दिया जाता है। अब बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर आपको कितना पैसा मिलता है, तो वो सारा का सारा मैटर मैं आपको समझाने वाला हूँ कैलकुलेटर पर ले जाकर दोस्तों, ताकि आपको सही से समझ आ सके। अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, मैंने आपके सामने जो है ऑनलाइन कैलकुलेटर ओपन किया है और यही मैं आपको दिखाने वाला हूँ टोटल कि आपको कितना पैसा मिलने वाला है। सबसे पहले दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक नाम पर आप मैक्सिमम नौ लाख रुपए और ज्वाइंट अकाउंट यानी कि दो लोग या तीन लोग मिलकर अगर खाता ओपन करते हैं तो वो पंद्रह लाख रुपए जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले जो है पंद्रह लाख रुपए अमाउंट यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों मौजूदा समय की अगर हम बात करेंगे, पंद्रह लाख रुपए अगर आप जमा करते हैं और आपको ब्याज मिलता है दोस्तों इस समय सेवन पॉइंट फोर परसेंट, एक साल के अंदर जो आपको ब्याज मिलेगा एक लाख ग्यारह हजार रुपये होगा। तो टोटल मिलाकर दोस्तों जो कि एक लाख ग्यारह हजार रुपये ये होने वाला है, जो कि आपके सामने है, ये पूरे एक साल का है और इसको हम डिवाइड करते हैं दोस्तों बारह महीने से, यानी कि एक महीने की निकालेंगे तो एक महीने में जो आपको पैसा मिलने वाला है नौ हजार दो सौ।
पचास रुपये मिलने वाला है, क्योंकि ये जो नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये है आपका जो सेविंग अकाउंट है उसमें ये पैसा ट्रांसफर हो जाता है। तो हर महीने दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ब्याज के रूप में ये पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट होता रहता है, इसीलिए इसको एम आई स्कीम बोलते हैं। अब मानकर चलें दोस्तों कि कोई एक व्यक्ति है जो कि अपने नाम पर यहाँ पर जो है नौ लाख रुपए जमा करता है, तो उसको कितना पैसा मिलेगा? तो दोस्तों नौ लाख रुपए जमा करने पर आपको जो है साल का पैसा मिलने वाला है छियासठ हजार छह सौ रुपये, जो कि दोस्तों यहाँ पर निकल कर आता है आपके सामने कुछ इस तरीके से। और अगर हम इसको डिवाइड करते हैं बारह महीने से, तो हर महीने जो आपको पैसा पड़ने वाला है वो पड़ेगा पाँच हज़ार पाँच सौ साठ रुपये, यानी कि नौ लाख रुपए जमा करके जो है आपको यहाँ पर पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये जो है हर महीने मिलने वाला है। इसके साथ साथ मानकर चलें दोस्तों कि किसी के पास पाँच लाख रुपए नहीं है और वो जो है सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर तीन लाख रुपए जमा करते हैं, तो यहाँ पर हम तीन लाख रुपए का भी देखने वाले हैं। तीन लाख रुपए में जो आपको ब्याज मिलेगा दोस्तों एक साल का, वो मिलेगा बाईस हज़ार दो सौ रुपये। और अगर हम बाईस हज़ार दो सौ रुपये को यहाँ पर मल्टी डिवाइड करेंगे दोस्तों बारह से, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हर महीने जो ब्याज मिलेगा वो एक हज़ार आठ सौ पचास रुपये मिलेगा। तो ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर जो है आप कैलकुलेशन कर सकते हो, आप एक हज़ार रुपये भी जमा कर सकते हो कम से कम, मैक्सिमम आप जो है नौ लाख रुपये जमा कर सकते हो, आप दो लाख रुपये भी जमा कर सकते हो, तीन लाख भी जमा कर सकते हो। तो जितना आपका बजट है उतना पैसा आप जमा कर सकते हो। अब दोस्तों ये तो मैंने आपको बताया कि महीने का आपको ब्याज मिलने वाला है, पर अब आपके दिमाग में आ रही होगी कि यार जो हमने पैसा जमा किया है एक लाख, दो लाख, पांच लाख या नौ लाख या पंद्रह लाख रुपए, उसका क्या होगा? तो दोस्तों पांच साल के बाद ये ब्याज तो आपको हर महीने मिलेगा ही मिलेगा, जितना ब्याज मिलना है पूरे पांच साल तक। और जो पैसा आपने जमा किया है, जैसे ही आपका पांच साल का समय पूरा होता है, मैच्योरिटी पर जितना पैसा आपने जमा किया वो सारा का सारा पैसा भी आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। यानी कि यहाँ पर फायदा क्या है कि जितना पैसा आपने जमा किया वो पैसा भी आपका वापस हो गया, और इसके साथ साथ उस पैसे पर आपको सेवन पॉइंट फोर परसेंट के हिसाब से हर महीने ब्याज आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होता रहता है। तो इससे होता क्या है दोस्तों, इससे आप अपनी एक पेंशन भी बनवा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मंथली पेंशन हो गई, या आप ये सोच सकते हो कि हर महीने आपको पैसा मिल रहा है, आप अपने बच्चों के खर्चे भी खर्च भी पूरे कर सकते हो। इसके साथ साथ आप कोई भी खर्च जो कि महीने में आपको जरूरत है उस खर्च को दोस्तों आप जो है इस स्कीम के तहत कंप्लीट कर पाओगे। तो Post Office की बड़ी ही शानदार पॉलिसी है जिसको हम mis यानी कि Monthly Income Scheme के नाम से जानते हैं, जो कि मौजूदा समय में आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे रही है। फिलहाल दोस्तों इस स्कीम के बारे में आपके अपने क्या विचार हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। इसके साथ साथ अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।